Welcome back friends, स्वागत है अनदर न्यू वीडियो में आप सभी लोगों का। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं श्रीलंका वर्सेस इंडिया के बीच में जो सेकंड टी ट्वेंटी I मुकाबला खेला जाएगा इसके बारे में। पिछला मुकाबला कल ही रात को खेला गया था, मतलब बैक टू बैक मैचेस होने वाले हैं। लास्ट नाइट यहाँ पे इंडिया की टीम ने श्रीलंका की टीम को मतलब बहुत बुरे तरीके से हराया था। तो क्या आज श्रीलंका की टीम वापसी कर पाएगी? बाईस के बाईस खिलाड़ियों के बारे में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ दोनों टीमों की तरफ से। आप लोगों को टीम में लेके किसको चलना है। रियान पराग पिछले मैच में तीन विकेट निकाल के आ रहा है, क्या बंदे को टीम में रखना है? पाथुम निशांका ज़बरदस्त पिछले मैच में परफॉर्मेंस किया था, क्या टीम में लेके चलना है? ए टू जेड जितनी भी इन्फॉर्मेशन, जितनी भी नॉलेज है आप लोगों को एक सिंगल पार्टिकुलर वीडियो में मिलने वाली है। तो आप लोग बस वीडियो को फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा। मैं आपसे इतना कह सकता हूं कि अगर आप इस वीडियो को फुल वॉच ज़रूर कर लेते हो तो आपको इसके बाद किसी भी प्रकार की किसी की वीडियो देखने की कोई आवश्यकता नहीं पड़ने वाली है। ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को मैं पिच रिपोर्ट बताता चलूँ कि ये भी मुकाबला सेम उसी ग्राउंड पे जहाँ पे पिछला मुकाबला खेला गया था, मतलब पालकले इंटरनेशनल स्टेडियम के ग्राउंड पे होता हुआ दिख जाएगा, जो कि एक न्यूट्रल विकेट है, मतलब कि फिफ्टी फिफ्टी ग्राउंड है जहाँ पे बैटर प्लस बॉलर दोनों ही मतलब इक्वल बैलेंस्ड मिलता है। और बॉलिंग की अगर बात की जाए तो जितना पेसर को एडवांटेज मिलता है उतना ही स्पिनर को भी एडवांटेज मिलता है, ठीक है। मतलब दोनों प्रकार के बॉलर यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। अब इंडिया की टीम पिछला मैच मतलब बहुत भारी मार्जिन से जीत के आ रही है, तो यहाँ पे इंडिया के खिलाड़ियों का पूरा मतलब कॉन्फिडेंस बूस्ट रहने वाला है। तो सबसे पहले देखो इंडिया के ही प्लेयर्स के बारे में मैं आप लोगों को एनालिसिस करके बताता हूँ। जहाँ पे दोस्तों देखो विकेट कीपर सेक्शन से खेले थे ऋषभ पंत और इन्होंने किया था भैया 49 रन, ठीक है। मैं लाइव मैच भी देख रहा था, लेकिन ये जो रन किए थे ना काफ़ी ज़्यादा इन्होंने स्ट्रगल किया था। मतलब स्टार्टिंग में तो काफ़ी ज़्यादा मतलब सिंगल डबल ही खेल रहे थे और रनर अप बॉल लेके खेल रहे थे। एक पल तो मैंने देखा था कि ग्यारह की बारह रन इन्होंने किया था तेरह चौदह गेंद खेल के, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा ये स्ट्रगल कर रहे थे लास्ट में। हाँ, कुछ शॉट इन्होंने मारा जो कि इनके स्ट्राइक रेट को बूस्ट करने में काफ़ी हेल्प किया, लेकिन रियलिटी बताऊं तो ये कल काफ़ी ज़्यादा फंस रहे थे। तो हो सकता है अगर टीम चाहे तो संजू सैमसन का विकल्प है जो कि इनको मौका देना चाहे तो दे सकती है। अदरवाइज देखो ऋषभ पंत आप लोगों को चार नंबर पे बैटिंग करेंगे तो फिर ये इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि बैटिंग के साथ साथ ये विकेट कीपिंग भी करते हैं। तो अगर बंदा बैटिंग से फ्लॉप हो जाता है तो विकेट कीपिंग का काफ़ी बड़ा एडवांटेज रहता है, तो आप लोगों को वहाँ कैचिंग स्टंपिंग के भी ये पॉइंट देते हुए दिख सकते हैं। तो ऋषभ पंत, और मैं बताता चलूँ आप लोगों को सबके बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा। पहले जो प्लेइंग इलेवन थी वो यहाँ पे खिलाड़ी मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे मैंने प्लेयर सेलेक्ट कर लिया है, आप लोगों को एक एक खिलाड़ियों के बारे में मैं बताता हूँ। उसके बाद यहाँ पे देखो ओपन किए थे यशस्वी जायसवाल और शुभमन गिल, मतलब पहले ओपन यही किए थे, उसके बाद चार नंबर पे ऋषभ पंत आए थे। तो ओपन में इन लोगों ने मतलब बहुत अच्छी पार्टनरशिप की थी, लाजवाब इन लोग मतलब दोनों खेल रहे थे, बहुत अच्छे स्ट्राइक रेट से ये लोग खेल रहे थे। और एक पल को लग रहा था भाई दोनों अर्धशतक डिजर्व करते थे, लगाना भी चाहिए था। तो ओपनिंग प्लेयर बिल्कुल फिक्स है, लेकिन फिर भी मेरा मानना ये था ना कि शुभमन गिल अगर वन डाउन खेलते तो ज़्यादा बेहतर विकल्प हो सकते थे।
और अभिषेक शर्मा को स्क्वाड में रखना चाहिए था, खैर अब नहीं है तो कोई बात ही नहीं, फिर से ये आप लोगों को अगेन ओपन करते हुए दिख जाएंगे। उसके बाद वन डाउन पे सूर्य कुमार यादव आप लोगों को खेलते हुए दिखेंगे, जो कि पिछले मैच में लाजवाब इन्होंने नॉक खेली थी, कैप्टन भी है, कैप्टनसी वाली नॉक खेले थे और 60 प्लस की इनकी एवरेज है श्रीलंका के अगेंस्ट, ठीक है। तो ये दर्शाता है कि ये कितने ज़बरदस्त खिलाड़ी हैं वैसे भी टी ट्वेंटी के, और प्लस जब श्रीलंका के सामने खेलते हैं तो और भी इनका विकलांग मतलब ख़तरनाक वाला रूप धारण कर लेते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे आप लोगों के पास हार्दिक पांड्या थे जो कि खेलने आए थे। तो हार्दिक पांड्या का ये था कि बैटिंग से तो कुछ खासा नहीं किए थे, एक आध हिट लगाए थे, लेकिन बॉलिंग की अगर बात की जाए तो दिखाता हूँ मैं आप लोगों को, बॉलिंग से भी ये कुछ नहीं किए थे। और देखो पिछले मैच में बहुत सारे लोग इनको सीवीसी कर रहे थे, मैंने साफ साफ कहा था पिछली मैच की वीडियो देख लेना कि अगर आप बतौर खिलाड़ी लेना चाहो तो ले सकते हो, लेकिन इनको कुछ मत करना भाई, टोटली बंदा फ्लॉप हुआ था। अक्षर पटेल की बात करते हैं तो बैटिंग से ज़्यादा तो योगदान नहीं दे पाए थे, लेकिन बॉलिंग से भाई ने दो विकेट निकाला था। वैसे भी ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि रविंद्र जडेजा को इन्होंने ही मतलब एक स्पिनर के तौर पर रिप्लेसमेंट किए हैं। जडेजा तो आप लोगों को मालूम है संन्यास ले लिया, लेकिन एक रिप्लेसमेंट की बात कर रहा हूँ तो जड्डू को इन्होंने ही मतलब समझ लो कि रिप्लेस कर दिया है। उसके बाद देखो यहाँ पे रियान पराग आए थे, बैटिंग से तो कुछ खासा ये भी नहीं कर पाए, लेकिन भाई ने यार शॉकिंगली तीन विकेट निकाल दिया। तीन विकेट इन्होंने निकाला, लेकिन आप लोगों को बताता चलूँ जो तीन विकेट इनको मिले थे सारे के सारे टेलेंडर्स थे। बाकी Rinku Singh hard hitter batter हैं, कल इनका बैट नहीं चल पाया लेकिन ज़बरदस्त ये हिटिंग करते हैं। उसके बाद देखो बॉलिंग से अगर बात की जाए, अर्शदीप सिंह का परफॉर्मेंस अच्छा था, मतलब लास्ट में जाके इनको विकटें मिली हैं, क्योंकि स्टार्टिंग में भाई इनको धोया गया था बहुत तगड़ा। उसके बाद यहाँ पे रवि बिश्नोई को भी लास्ट में जाके विकेट मिली है। हाँ, सिराज के बारे में मैं आप लोगों को बताता चलूँ, देखो सिराज का क्या सीन था, एक विकेट इन्होंने भी निकाला था, लेकिन मैंने पहले भी कहा था कि ओडीआई क्रिकेट होता तो मैं तो लेता भी, कैप्टन वाइस कैप्टन भी करता, लेकिन कल मैंने इनको ड्रॉप भी किया था, एक ही विकेट निकाल पाए थे। बाकी ठीक ठाक परफॉर्मेंस दे दिए थे टी ट्वेंटी लिहाज से, ऐसी कोई बात नहीं है। तो ये कुछ इंडिया के खिलाड़ियों का पिछले मैच में परफॉर्मेंस आया था। श्रीलंका की तरफ बात करते हैं तो देखो श्रीलंका की तरफ से ये दो विकेट कीपर खेले थे, जहां पे कुशाल मेंडिस और पाथुम निशांका ओपन करते हुए बहुत ज़बरदस्त इन लोगों ने पार्टनरशिप की थी, लाजवाब इन लोगों ने मतलब खेला था। और रिसेंट फॉर्म जब ये लंका प्रीमियर लीग भी खेल रहे थे, स्पेशली कुशाल मेंडिस, देखो पाथुम निशांका स्टार्टिंग के लंका प्रीमियर लीग में अच्छा परफॉर्मेंस था, लेकिन कुशाल मेंडिस जब लंका प्रीमियर लीग खत्म होने वाला था क्वालिफायर वगैरह के मैचेस में इनका बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था। दोनों ही लाजवाब खिलाड़ी हैं, प्लस देखो अपने होम ग्राउंड में खेल रहे हैं तो काफ़ी बड़ा एडवांटेज इसका भी इन दोनों को मिला था पिछले मैच में। उसके बाद परेरा की बात करते हैं तो परेरा एक टेक्निकल काफ़ी स्ट्रॉन्ग बैटर है, मैं इनके बारे में बता रहा हूँ, पिछले मैच में ज़्यादा तो कुछ नहीं कर पाया था, लेकिन टेक्निकल काफ़ी स्ट्रॉन्ग बैटर है भाई। देखो तेरह परसेंट लोग टीम में ट्राई कर रहे हैं, जो लोग अलग करने की चाह रखते हैं अपने टीम में इनको लेके चल सकते हैं। और वहीं असलंका को देखो कैप्टनसी दी गई है, मेरा मानना था कि अगर मेंडिस को कैप्टनसी या हसरंगा को दे दी जाती तो ज़्यादा बेहतर होता।
वैसे लंका प्रीमियर लीग में असलंका का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा आ रहा था, प्लस देखो ये पार्ट टाइम वहाँ पे बॉलिंग भी कर रहे थे, यहाँ पे तो बॉलिंग नहीं किए थे लेकिन वहाँ ज़रूर बॉलिंग कर रहे थे। कमेंडू मेंडिस भी बॉलिंग करते हैं, एक प्रॉपर ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं। आज के मैच में ना श्रीलंका की तरफ से स्पेशली बता रहा हूँ, ग्रैंड लीग के बहुत ज़बरदस्त ज़बरदस्त खिलाड़ी हैं। यहाँ पे कमेंडू मेंडिस का एक नाम इंक्लूड कर लेना, परेरा को फर्स्ट अपीयरेंस पे जीएल में आप लोग ज़रूर ट्राई करना। उसके बाद देखो हसरंगा, ये तो वैसे भी यार फॉर एवर ग्रीन खिलाड़ी रहने वाले, इनको तो टीम में ले ही के चलना है, सभी लोग लेके जाएंगे। बाकी सन का देखो I think इनसे बॉलिंग करवाना चाहिए था जब टीम की इतनी बुरी सिचुएशन थी कि आप 200 प्लस रन दे रहे हो, वैसे में आप इतना बड़ा खिलाड़ी रख के बॉलिंग नहीं करवाए, जो कि लंका प्रीमियर लीग में ये भी बॉलिंग कर रहे थे, विकटें भी मार रहे थे। I think bowling करवाना चाहिए था, ग्रैंड लीग के परफेक्ट खिलाड़ी रहने वाले हैं। बॉलिंग से देखो तीक्षणा को कितने कम लोग टीम में ट्राई कर रहे हैं भैया, सेकेंड इनिंग में ना बवाल काटने वाला है ये बॉलर। अगर सेकेंड इनिंग में श्रीलंका की टीम बॉल करे तो ज़बरदस्त खिलाड़ी हो सकता है, क्योंकि स्पिन बॉलर भी इस ग्राउंड पे बहुत अच्छा मतलब कमाल करते हैं। वैसे पथिराना की बात की जाए, पिछले मैच में देखो चार विकेट ले गए थे, स्पेशली ये फर्स्ट इनिंग के बॉलिंग में ना बहुत घातक होते हैं, क्योंकि इनका ओवर ही स्टार्ट होता है दस बारह ओवर के बाद, जो कि आते ही डेथ में फेंकते हैं यार। लगभग पंद्रह ओवर के बाद इनके तीन ओवर रहते हैं, तो वहाँ पे इनको काफ़ी ज़्यादा विकेटें मिलती हैं। एक सौ अड़तालीस पॉइंट इन्होंने चार विकेटें निकाल के दिया था, ठीक है। सेकेंड इनिंग में जो लोग ग्रैंड लीग में रिस्क लेना चाहें छोड़ के चल सकते हैं। वहीं मधुशांका फर्स्ट इनिंग के बॉल में इंपॉर्टेंट हो सकता है भैया, डेथ में बॉलिंग करेगा। पिछले मैच में भी किया था, विकेट नहीं निकाल पाया था। असीता फर्नांडो ने डेथ में बॉलिंग किया था, एक विकेट भाई को मिला था। देखो मात्र दस परसेंट लोग इनको टीम में ट्राई कर रहे हैं। श्रीलंका की तरफ से अगर श्रीलंका की टीम फर्स्ट बॉल करे तो असीता फर्नांडो, डी मधुशांका, उसके बाद डी सनका को जीएल में ज़रूर ट्राई करना, फर्स्ट बैट में स्पेशली ट्राई करना। परेरा को किसी भी इनिंग में आप लोग ज़रूर जीएल में ट्राई करना। कमेंडू मेंडिस को फर्स्ट बैट में, असलंका को फर्स्ट बैट में ट्राई करके चल सकते हो। रिसेंट फॉर्म पे ज़रा नज़र यहाँ से डाल लेते हैं। देखो पिछले मैच में क्या कुछ हुआ था, इंडिया की टीम दो सौ तेरह बनाई थी, जवाब में श्रीलंका एक सौ सत्तर बना के ऑल आउट हो गई थी। इंडिया की तरफ से top run scorer Surya Kumar Yadav थे, अंठावन रन, साठ की औसत भी है श्रीलंका के अगेंस्ट। विकेट में देखिएगा रियान पराग के तीन विकेट थे। बाकी सबका परफॉर्मेंस लिखा हुआ आप यहां से रीड कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। स्क्वाड का डिटेलिंग है रिसेंट फॉर्म है, ठीक है। देखो श्रीलंका की तरफ से और इनके जो टॉप परफॉर्मर थे पाथुन निशांका 79 रन, बॉलिंग में इनके पास पथिराना ने चार विकेट निकाला था। बाकी स्क्रीनशॉट ले लेना। इनकी स्क्वाड की डिटेलिंग देखो, यही चीज़ कह रहा था, कुशाल मेंडिस ज़बरदस्त फॉर्म से आ रहे थे। वही पाथुन निशांका का उतना बेहतर फॉर्म नहीं था जब लंका प्रीमियर लीग खत्म होने वाला था। कमेंडू मेंडिस के फॉर्म पे एक बार नजर डालना, ग्रैंड लीग का बहुत परफेक्ट खिलाड़ी है। सनका को देखो भाई, कंटिन्यूसली इन्होंने विकेट निकाला हुआ है लंका प्रीमियर लीग में, एक बार तो तीन विकेट भी निकाल के आ रहे हैं, लेकिन इनको बॉलिंग नहीं दी गई, यही बहुत मतलब मसला इनका ख़राब लगा। बाकी कुशाल परेरा अस्सी चौहत्तर लंका प्रीमियर लीग का इनका परफॉर्मेंस है, ज़रूर आप अपने टीम में मतलब ध्यान रखना इनको। बाकी आप देखना चाहो तो देख सकते हो हेड टू हेड में इंडिया की टीम वैसे ओवरऑल काफ़ी आगे देखने को मिल रही है। तो देखो अगर विकेट कीपर सेक्शन से बात किया जाए तो ऋषभ पंत और कुशाल मेंडिस दोनों अपनी टीम के तरफ से विकेट कीपिंग करेंगे, बैटिंग करेंगे, दोनों वैसे इंपॉर्टेंट है। लेकिन जो लोग रिस्क लेना चाहें कुशाल परेरा का विकल्प है भैया, ये वन डाउन बैटिंग करेगा मतलब ये खिलाड़ी, ठीक है, और ज़बरदस्त ये खिलाड़ी है, इसको आप लोग हल्के में बिल्कुल मत आंकना। मैंने आपको रिसेंट फॉर्म दिखाया है। बैटिंग से बात करते हैं तो देखो यादव, जायसवाल, गिल और निशांका, ठीक है, सभी लेकर जाएंगे। और वैसे अच्छे विकल्प भी है क्योंकि बैटिंग को भी 170 180 वाला ग्राउंड है तो बैटिंग को फेवर कर रहा है, तो ऐसे में चारों इंपॉर्टेंट हैं। बाकी आसलांका को जीएल में, रिंकू सिंह को भी जीएल में फर्स्ट इनिंग के बैट में ट्राई करना चाहो कर सकते हो। हाँ, कमेंडू मेंडिस पे ज़रूर नजर रखना, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हो सकता है। रिसेंट फॉर्म बहुत ज़बरदस्त था लंका प्रीमियर लीग में। ऑलराउंडर से हार्दिक पांड्या, वानिंदु हसरंगा, अक्षर पटेल को मैं लेके चल रहा हूँ। बाकी सनका से बॉलिंग नहीं करवाई गई थी, I think करवाते हैं तो ज़्यादा बेहतर ये विकल्प हो सकते थे। यहाँ वहीं बॉलिंग से अर्शदीप सिंह, पथिराना, ठीक है। अब देखो ये सारे लोग टीम बनाएंगे, पूरी जनता की ये टीम बनने वाली है और देखा जाए तो ये टीम एक तरह से बहुत अच्छी टीम भी है। लेकिन जिनको अलग करने का कीड़ा है, देखो अगर इंडिया की टीम सेकेंड इनिंग में बॉल करे तो रवि बिश्नोई, तीक्षणा, अगर श्रीलंका की टीम सेकंड इनिंग में बॉल करे तो इनको देख लेना। सिराज अगर इंडिया की टीम फर्स्ट इनिंग में बॉल करे तो डेथ में बॉलिंग करके दे सकते हैं, तो इन पर नज़र रखना। बाकी देखो डी माधुशांका और ए फर्नांडो, अगर श्रीलंका की टीम फर्स्ट इनिंग में बॉल करे तो दोनों डेथ में बॉलिंग करके दे सकते हैं, दोनों पे ध्यान रखना, स्पेशली ए फर्नांडो पे, ठीक है। बाकी बी फर्नांडो अभी अवेलेबल है नहीं, फॉर्म बहुत अच्छा था, विला लगे खेले तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन से और यहाँ पे सनका को जैसे मैंने बता दिया, सबके बारे में तो मैं बता ही दिया हूँ। अब देखो कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करते हैं तो कैप्टन मैं सूर्य कुमार यादव के साथ ही जाना प्रेफर करूंगा, सिक्सटी प्लस की औसत है, रिसेंट फॉर्म भी ज़बरदस्त है। वीसी की बात की जाए तो हसरंगा का विकल्प है, हार्दिक पांड्या का विकल्प है, पथिराना अगर फर्स्ट बॉल करे श्रीलंका की टीम तो इनका विकल्प है, दोनों विकेट कीपर का विकल्प है। लेकिन ऋषभ पंत फंस रहे थे पिछले मैच में, लेकिन फिर भी देखो इन्होंने परफॉर्मेंस दिया था, तो आप जा सकते हो इनके साथ भी। बाकी ये जो बैटर हैं चारों, इनका भी विकल्प है, अक्षर पटेल का विकल्प है, मतलब बहुत सारे विकल्प मिलने वाले हैं। लेकिन मैं वानिंदु हसरंगा के साथ जा रहा हूँ भाई, क्वालिटी स्पिनर है, बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं। तो फिलहाल कुछ इस प्रकार की टीम बनकर रेडी हो रही है। और जो भी देखो टॉस के बाद फाइनल टीम फाइनल अपडेट आएगा वो आप लोगों को आफ्टर टॉस सिर्फ और सिर्फ मेरे telegram चैनल पे ही मालूम चल पाएगा, जिसका कि लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। लिंक वर्क ना करें, सिंपली से क्रिक 2580 आप लिख करके सर्च करके आ सकते हो। यहाँ पे मैं आप लोगों को ज़रूर अपडेट करूंगा। बाकी कमेंट करके बताओ वीडियो कैसी लगी, एक एक खिलाड़ियों के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया है, और भी कुछ डाउट हो तो कमेंट ज़रूर करना। तो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।